दुर्ग रेल्वे स्टेशन में सिंधी समाज के शदानी दर्वार समीती के द्वारा निशुल्क पानी पिलाने का कारे प्रारम किया गया 23 तारिको दुर्ग स्टेशन के प्लेटफर्म नंबर 2 पर सिंधी समाज के धर्मगुरू के द्वारा विधिवत इसका शुभारम किया गया। विगत लगभग 14 वर्षों से समाज के द्वारा इस सेवा कारे को गर्मी की मौसम में एजित किया जाता है। भीशन गर्मी की मौसम में निकलने वाली ट्रेनों के यात्रियों को ट्रेन में ही पाने उपलब्द कराया जाता है। लगभग 6000 लीडर पाने 50 से अधिक समीती सदस्यों के द्वारा यात्रियों को दिया जाता है। इस सेवा कारे के बारे में जानकाई देते हुए सिंधी समाज के धर्मगुरू एवं आजन समीती के वरिष्ट प्रादिकारियों ने मीडिया को जानकारी दी। देञ्ट को सब्सक्राइब के लिए रिक ओसरी पारे में आख विविंगे यहां पर अज से ख्रमगुरू ए और भरिषर्ण कार और के वर्प्राद कष्ट के वर्सवा यहां पर तरहra है जिसका जोबखोर तेइस दसे वर्शे उस्भाय खाज यहां पर शोबर्म हुआ है जिसमें शाम को आप पुझे संतिरी स्वयम आएंगे यहां पर करने यहां पर हम लोग दोजा चोदा से शिवा लगातर कर रहे हैं हर साल यहां पर लगबग रोजाना चार से पांचार लीटर की पानी की खपस होती है और सबसे मेनवाद की पानी धंडा और स्वर्श होता है विशेज रूप से हम लोग चालियों के माध्यम से जनर्लोगी यात्री जो भीड के कारण नीचे नहीं उतर पाते हैं उनको उनकी बोगी तो जल पहुचा कर पिलाते हैं और सिलिपर बोगी में भी जल पहुचा कर लोगों को पिलाते हैं लगबग यहां पर रोजाना 50-60 लोग बनाखर च्रवा करते हैं सुबह 8 बजे जल आश्रुम की शुरू होती है लगातार शामशेव में तक चलती है अपर जो लोगों का उस्ता है जो यात्री को जल मिलता है और बड़े खुश होते हैं पानी लेकर उनको जल बिनाने लिए जर पर लिए उस पुनितकार मे समाज के हमारे सिंधी समाज के बड़े बुजुर्ग युवां और महिलाएं भी आकर यहां पर अपनी शेवाएं देती हैं भारतिय संस्रीति और सभ्याता का प्रतीख लगभग 300 प्राचीन पूझ शदानिदर बारतीर और वहां के वर्तमान गदी नशीन परमपूसंद यु सिवा पूरे समाज की ओर से और शदानी सिवा मंदल की ओर से लगभग दिन में पूरे दिन भर में छे हजार से साथ जार लीटर पानी और लगभग 80-100 वोलेंटियर्स के माद्यम से यह 16 साल जल की सिवा प्रारम है और इशवर की ऐसी क्रिपा है 36 गड़ का यह स्टेशन दूर्ग समय के अभाव से दिन दुफेर बारा बज़े से लेकर के जो चार बज़े तक का समय है सबसे अधिक गर्मी और सबसे अधिक गाडियों का क्रॉसवर होना यह दुरूप से ही होता है और उसी सिलसले में खास तोर से मुक्य सेवा उस दिन के समय जो भारी दूप के समय अस्ती वॉलेंटियर्स के दिन में लगब साथ से आथ हजार लीटर पानी सेवा के माध्यम से लोगों को पिलाया जाते है और जल ही जीवन है मानव की सेवा ही मादव की सेवा है परणफू संतों का यह उद्देश सभी दिल में आस्ता के साथ और भावना के साथ वो लेकर ओद्देश संतों की सेवा ही इंसानी जात की सेवा मानवता की सेवा यह सबसे बाढ़ा धर्म है इससे बादा ना जोइन नहींदे čसता यह परंपू संतों का अश्रुबात है हम सबी पर है और हुश्सी उद्देश पर हम सबीच़ते हैं इंसानी जात का बला होगा प्रदेश का विकास होगा और देश का विकास होगा